प्रिय व्यूअर्स, यह SANSKRITI IAS YouTube channel का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन upsc और स्टेट पीसीएस से संबंधित पाँच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ दिए जाएँगे। हमें आशा है कि ये प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने प्रश्नों की श्रृंखला को। पोंग डैम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह हिमाचल प्रदेश में ब्यास नदी पर स्थित है। दूसरा, वर्ष 2002 में इसे रामसर स्थल का दर्जा दिया गया था और वर्ष 2010 में इसे मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड के अंतर्गत संकटग्रस्त आर्द्रभूमि के रूप में अधिसूचित किया गया था। तीसरा, पोंग डैम झील एक प्रसिद्ध पक्षी अभयारण्य है। Lion tailed macaque, Indian giant squirrel तथा जंगली कुत्ते यहाँ की स्थानिक प्रजातियाँ हैं। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए केवल एक और तीन, बी केवल एक, सी केवल दो और तीन, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। हाल ही में हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में पोंग डैम क्षेत्र में अस्पष्ट कारणों से 1400 से अधिक प्रवासी पक्षी मृत पाए गए हैं। हिमाचल प्रदेश में ब्यास नदी पर बने इस तटबंध बाँध को ब्यास बाँध के नाम से भी जाना जाता है। इस बाँध का उद्देश्य सिंचाई और जल विद्युत उत्पादन के लिए जल भंडारण करना है। वर्ष 1960 में ब्यास नदी पर बनी पोंग डैम झील को वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में इसे राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि तथा वर्ष 2002 में रामसर स्थल का दर्जा दिया गया, किंतु यह मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड के अंतर्गत संकटग्रस्त आर्द्रभूमि के रूप में अधिसूचित नहीं है। लॉयन टेल्ड मकाक पश्चिमी घाट की, जबकि इंडियन जायंट स्क्वेरल और जंगली कुत्ते पंचमढ़ी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र की स्थानिक प्रजातियाँ हैं। इस प्रकार कथन एक सही है, जबकि कथन दो और तीन गलत है, इसलिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। देख लेते हैं आज के अपने अगले प्रश्न को। ट्रांस फैट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, ट्रांस फैट असंतृप्त वसा है जो तेल में हाइड्रोजन के मिलने से बनता है। दूसरा, यह मांस और पशु उत्पादों में सूक्ष्म मात्रा में पाया जाता है। तीसरा, खाद्य सामग्री में इसकी मात्रा का निर्धारण भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा किया जाता है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल एक और तीन, सी केवल दो, डी उपरोक्त सभी।
इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण ने खाद्य सुरक्षा और मानकों का विनियमन में संशोधन कर तेल और वसा में ट्रांस फैटी एसिड की मात्रा में वर्ष 2021 के लिए 3 प्रतिशत और 2022 तक 2 प्रतिशत तक कटौती करने का निर्णय लिया है। ट्रांसफैट या ट्रांस फैटी एसिड असंतृप्त वसा का एक रूप है जो प्राकृतिक और कृत्रिम दोनों रूप में हो सकता है। कृत्रिम ट्रांसफैट तेल में हाइड्रोजन के मिलने से बनता है, जिससे तेल का स्वरूप शुद्ध घी या मक्खन जैसा दिखता है। प्राकृतिक ट्रांसफैट मांस और पशु उत्पादों में सूक्ष्म मात्रा में पाया जाता है। ट्रांसफैट्स हृदयाघात तथा कोरोना के कारण होने वाली मौतों का कारण है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार औद्योगिक रूप से उत्पादित ट्रांस फैटी एसिड के सेवन के कारण विश्व स्तर पर हर साल लगभग 5.4 लाख मौतें होती हैं। WHO ने वर्ष 2023 तक ट्रांसफैट्स के वैश्विक उन्मूलन का भी आह्वान किया है। भारत सरकार ने वर्ष 2011 में पहली बार एक विनियमन पारित कर तेल और वसा में 10 प्रतिशत ट्रांस फैटी एसिड की सीमा निर्धारित की, जिसे 2015 में घटाकर 5 प्रतिशत कर दिया गया था। इस प्रकार उपयुक्त सभी कथन सही हैं, इसलिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी। आज के अपने अगले प्रश्न को देखते हैं। शबरी नदी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह गोदावरी की एक सहायक नदी है। दूसरा, यह पूर्वी घाट में स्थित सिंकराम पर्वत श्रृंखला से निकलती है। तीसरा, ओडिशा में इसे कोबाल नदी के नाम से जाना जाता है। चौथा, सिलरू नदी शबरी की सहायक नदी है। उपरोक्त में से कौन सा कथन असत्य नहीं है? ए केवल एक, दो और चार, बी केवल एक और चार, सी केवल दो और तीन, डी उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। हाल ही में आंध्र प्रदेश, ओडिशा और छत्तीसगढ़ की त्रिराज्य सीमा पर स्थित चिंतूर गांव के पास प्रवासी मछुआरों के परिवारों ने शबरी नदी की रेत पर अस्थायी घर बनाने की एक अनूठी पहल की है। शबरी नदी गोदावरी की एक सहायक नदी है। यह ओडिशा राज्य के पूर्वी घाट के पश्चिमी ढलानों से सिंकराम पर्वत श्रृंखला से निकलती है। यह छत्तीसगढ़ और ओडिशा के बीच समान सीमा बनाती है। इसके बाद आंध्र प्रदेश में प्रवेश कर गोदावरी नदी में इसका विलय हो जाता है। इसे ओडिशा में कोलाब नदी के नाम से भी जाना जाता है। ओडिशा में शबरी नदी पर बनी ऊपरी कोलाब परियोजना सिंचाई और जल विद्युत उत्पादन के लिए पानी की आपूर्ति करने वाली एक प्रमुख बांध योजना है। सिलरू नदी शबरी की प्रमुख सहायक नदी है, जो आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और ओडिशा के त्रिजंक्शन सीमा बिंदु पर शबरी नदी में मिलती है। सिलरू नदी में जल विद्युत उत्पादन की बहुत अधिक संभावना है। इस प्रकार सभी कथन सही है, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। देख लेते हैं आज के अपने चौथे प्रश्न को।
बर्ड फ्लू के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, bird flu avian influenza virus के कारण होता है। दूसरा, सर्वप्रथम चीन में इसके संक्रमण का मामला देखा गया था। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। हाल ही में केरल, राजस्थान और हिमाचल में बर्ड फ्लू के प्रकोप की पुष्टि की गई है। बर्ड फ्लू एक संक्रमण है जो एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस का कारण होता है। एवियन इन्फ्लुएंजा ए के परिणाम स्वरूप शिशुओं और छोटे बच्चों में मृत्यु दर अधिक होती है। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में हांगकांग में एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस द्वारा मानव संक्रमण का पहला मामला देखा गया था। इस प्रकार कथन एक सही है जबकि कथन दो गलत है, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। देखते हैं आज के अपने अंतिम प्रश्न को। पेंगोलिन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, पेंगोलिन पृथ्वी पर एकमात्र सशल्क स्तनपायी जीव है। दूसरा, आईयूसीएन की रेड लिस्ट में भारतीय पेंगोलिन को गंभीर संकटग्रस्त की श्रेणी में रखा गया है। तीसरा, विश्व में ज्ञात पेंगोलिन की आठ प्रजातियों में से भारत में केवल दो प्रजातियां पाई जाती हैं। चौथा, ये केवल पूर्वोत्तर भारत में पाई जाती हैं। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? ए केवल दो और तीन, बी केवल एक और चार, सी केवल एक और तीन, डी उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। हाल ही में पेंगोलिन के अवैध व्यापार और शिकार की रोकथाम के लिए ओडिशा वन विभाग ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की सख्त निगरानी की आवश्यकता पर बल दिया है। पेंगोलिन पृथ्वी पर एकमात्र सशल्क स्तनपायी जीव है। भोजन तथा दवाओं के निर्माण के लिए इसकी अवैध तस्करी की जाती है। विश्व में ज्ञात पेंगोलिन की आठ प्रजातियों में से भारत में केवल दो प्रजातियां चीनी पेंगोलिन तथा इंडियन पेंगोलिन पाई जाती हैं। भारत में ये मुख्यतः पूर्वोत्तर भारत में पाई जाती हैं। ये हिमाचल प्रदेश के जंगलों में भी पाई जाती हैं। स्थानीय भाषा में इसे सलगर कहते हैं। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत इसे अनुसूची एक के अंतर्गत सूचीबद्ध किया गया है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में चीनी पेंगोलिन को गंभीर संकटग्रस्त तथा भारतीय पेंगोलिन को संकटग्रस्त के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। इस प्रकार कथन एक और तीन सही है, जबकि कथन दो और चार गलत है, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी।